हेलो एवरीवन, चलिए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। लॉन्ग क्वेश्चन जो था आपके मॉडल सेट पेपर में, मैंने दो क्वेश्चन डिस्कस कर दिया था। आइए उसके थर्ड में आते हैं, जिसमें आयोडीन का मेन सोर्स पूछा है और उसका प्रोसेस ऑफ एक्सट्रैक्शन पूछा है फ्रॉम सी वीड्स। देखिए एनसीईआरटी में तो ये नहीं है, ये पुराना सिलेबस था जो बिहार बोर्ड का, उसको अभी भी कैरी करा है, बट अगर दे रखा है तो आपको ये जानना चाहिए। Okay, so let's start. Iodine का मेन सोर्स और आयोडीन का एक्सट्रैक्शन फ्रॉम द सीवीड्स कैसे करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिएगा क्वेश्चन क्या कहता है, पहले क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं। क्वेश्चन कहता है what are the main source of iodine, iodine का मेन सोर्स क्या है। उसके बाद कहा how is the iodine extracted from the seaweeds, seaweed से हम आयोडीन का एक्सट्रैक्शन कैसे करते हैं। तो सबसे पहले मेन सोर्स ऑफ आयोडीन जो कि आपको याद रहना चाहिए, सबको ये चीज़ याद रहना चाहिए। चलिए ये कुछ सोर्सेस हैं जो कि एकदम कंठस्थ कर लो। सीवीड्स मतलब समुद्री घास जो होता है, समुद्री घास, समुद्री जीव जो होता है, छोटा छोटा घास पात कह लो, समुद्री घास, वीड्स मतलब वही होते हैं जो कि अपने आप उगाता है। जिसे कहते हैं ना कि हम कोई कल्टीवेशन के, कोई भी किसी चीज़ का खेती किए और उसमें जो घास उगाता है उसे हम क्या कहते हैं, वीड्स। वैसे समुद्री जो घास होता है उसको वीड्स कहते हैं। इसका एग्जाम्पल है जैसे नोम्बू, कोम्बू, नोरी, कैम्प, ये सब उसका एग्जाम्पल है। सॉरी, ये सब उसके एग्जाम्पल्स हैं। उसके बाद जैसे समुद्री फिश ही है तो फिश में जैसे कॉड है, ट्यूना है। उसके बाद डेयरी प्रोडक्ट जैसे मिल्क है, योगर्ट जैसे दूध है, दही है, चीज़ है, ये सभी बड़ा अच्छा सोर्स है। एक और, और याद रखिएगा Chile saltpetre, Chile saltpetre ये है एन एन ओ थ्री। एक और नाम सुनते होंगे जैसे Indian saltpetre, that is K N O three. तो वो थोड़ा सा नाम याद रखिएगा with formula, Chile saltpetre that is N N O three. तो ये क्या है, मेन सोर्स किसका, आयोडीन का। एक्चुअल में इसके साथ साथ आयोडीन रहता है। तो आयोडीन का मेन सोर्स जैसे जहाँ तक अभी तक हम लोग जानते हैं कि आयोडीन का एक्सट्रैक्शन कहाँ से होता है, मेनली सी से होता है। तो जितना भी सी वीड्स होगा उसमें होगा, फिशेस होंगे, डेयरी प्रोडक्ट्स होंगे, इसमें हमको मिलेगा। तो एक दो बार पढ़िएगा, ये चीज़ याद हो जाएगा। आइए अब आते हैं extraction of iodine from seaweeds, extraction of iodine from seaweeds. चलिए इसको समझिएगा, ढंग से समझिएगा। देखिए कोई भी हम ऐसा सीवीड्स चुनेंगे जिससे हमको एक्सट्रैक्ट करना हो जिसमें आयोडीन सबसे ज़्यादा पाया जाता हो या फिर ईजिली अवेलेबल हो, उसमें आयोडीन ज़्यादा अवेलेबल, तो वो है लेमिनेरिया। तो एक नाम याद रखिए पहले, कौन, लेमिनेरिया। लेमिनेरिया है जिससे मेनली एक्सट्रैक्ट किया जाता है आयोडीन का। ये क्या है, सीवीड्स। तो दिमाग में पहला चीज़ बैठा कि laminaria, iodine extracted from seaweeds like laminaria. इसे करते क्या, पहले एकदम हिंदी में सुनो, ढंग से हिंदी में सुने, और ये हमने आसान भाषा में लिख रखा है, एक दो बार पढ़ोगे तो याद हो जाएगा। क्या कहा हमने, सीवीड को सबसे पहले क्या करते हैं, वेल ड्राइड, मतलब उसको सुखा देते हैं पानी में। पहले उसको क्या करो, एयर में सुखा दो। उसके बाद उसको जलाते हैं, बर्न इन डीप पिट्स, गड्ढा गड्ढा खोद लो, उसमें जलाते हैं। इस तरह से जलाते हैं, उसको केयरफुली जलाते हैं ताकि आयोडीन जो है सबका सब इवोपरेट ना कर जाए, वो डिस्ट्रॉयड ना हो जाए। तो फिर सुनिएगा क्या बोला, Seaweeds is well dried and burn in deep pits, गहरे गड्ढा में उसको जलाते हैं और एयर के प्रेजेंस में जलाते हैं, केयरफुली जलाते हैं ताकि आयोडीन मेरा डू नॉट गेट डिस्ट्रॉयड, वो बर्बाद ना हो जाए। पहला चीज़ समझ में आया, लेमिनेरिया लिए, उसे हमने सुखाया, उसे गहरे गड्ढे में डाल के एयर के प्रेजेंस में जलाया। इस तरह से जलाया, गहरे गड्ढे को इस तरह से इसलिए यूज़ करते हैं ताकि आयोडीन जो रहे उसके मतलब जो जलने के बाद जो राख बचा है उसी में रह जाए, ये नहीं कि वो इवोपरेट करके निकल जाए। अब कहता है ये जो हमें राख मिलेगा जलाने के बाद, जो राख मिलेगा, the obtained ash that is राख, कहता है the obtained ash is called kelp, इसी को केल्प के नाम से जानते हैं। टर्मोलॉजी है, टर्म से याद रखिए, जो हमें राख मिला वहाँ जलने के बाद जो एसेस मिला दैट इज कॉल्ड केल्प, जिसमें कंटेंट होता है आयोडीन का एज ए आयोडाइड के फॉर्म में रहता है क्या, 0.4 से लेके 1.3%। फिर से बोलिए, फिर से बोलिए, हमने क्या किया था, लेमिनेरिया लिए, उसे गहरे गड्ढे में रख के जलाया, जलाने के बाद क्या हुआ, जो राख मिला दैट इज कॉल्ड केल्प, जो राख मिला उसे क्या कहे, केल्प। उसमें क्या था, 0.4 से 1.3% तक क्या है मेरा आयोडीन, आयोडाइड साल्ट के फॉर्म में रहता है। तो आप केवल लिखिए कि उसमें 0.4 से लेके 1.3% तक आयोडीन है। पढ़िए, the obtained ash is called kelp which contains 0.4 to 1.3% of iodine. अब क्या करते हैं, इस केल्प को लेकर के, इस केल्प को लेकर पानी में डालो ताकि उसका हम सॉल्यूशन तैयार कर सकें। तो जब सॉल्यूशन तैयार होगा तो हमने कहा था इसमें आयोडाइड साल्ट था, तो उसमें क्या होता है, वो आयोडाइड साल्ट उसमें मिलता है कौन, सॉल्यूबल के आई और एन ए आई के फॉर्म में, मतलब पोटासियम आयोडाइड और सोडियम आयोडाइड के फॉर्म में हमें आयोडीन मिलता है। पढ़िएगा, kelp is dissolved in water and the solution having soluble K I और एन ए आई। अब ये सॉल्युबल फॉर्म में है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि केएल के आई और एक और पोटासियम आयोडाइड भी होगा, इसके साथ साथ ढेर सारा चीज़ और भी रहता है, जैसे सल्फ, सल्फर का फॉर्म भी वहाँ पे पाया जाता है। तो क्या करते हैं, यहाँ पे देखना, कहता है कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर। अब जब इसमें कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डालोगे तो ये क्या है, एसिड, उसमें जितना भी बेसिक सल्फेट्स होगा, बेसिक सल्फाइड वाला जो फॉर्म होगा, बेसिक सल्फाइड, वो क्या करता है, उसके साथ प्रेसिपिटेट कर जाता है, और प्रेसिपिटेट करके वो नीचे बैठ जाता है, डेंसिटी ज़्यादा होने के कारण बैठ जाता है। तो क्या करते हैं, उसको छान के निकाल लेते हैं। अब मेरे पास सॉल्यूशन में जो भी होगा वो क्या होगा, आयोडाइड वाला फॉर्म। फिर से बोलो, फिर से बोलो, क्या बोला मैंने कि कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डाला, बेसिक सल्फाइड जो था वो क्या हुआ, प्रेसिपिटेट करके बैठ गया, उसको फिल्टर किया और रिमूव कर लिया। फिर से सुनना क्या कहा हमने, जो केल्प था, जो सॉल्यूशन था, उसमें पोटासियम आयोडाइड और इसके सोडियम आयोडाइड के अलावा भी कुछ एक था जिससे बेसिक सल्फाइड, क्या किया मैंने, कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डाला तो वो सेपरेट हो गया, उसको छान के हम वहां से हटा लिए। अब क्या करते हैं, दो चीज़ डालते हैं। अब यहाँ पे फिर कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ साथ एक और चीज़ डालते हैं, MnO2 और कंसंट्रेटेड H2SO4 फिर से डालते हैं उस मिक्सचर में, जो सॉल्यूशन में अब बचा हुआ था, जो छान के हटा दिए उसको हटा दिए, जो सॉल्यूशन बचा हुआ था उस मिक्सचर में हम फिर से डालते हैं क्या, MnO2 और कंसंट्रेटेड H2SO4। उसे आयरन के वेसल, मतलब आयरन का एक मान लो कि कोई बर्तन होगा, बड़ा सा बर्तन होगा, उसमें रख के उसे जलाते मतलब गर्म करते हैं। और जब गर्म करते हैं तो होता क्या है, आयोडीन वहाँ से वेपराइज हो जाता है। आयोडीन जो है वेपराइज करके और वेपर से जब निकलता है तो उसे एक नली के थ्रू दूसरे में ले जाके कंडेंस कराते हैं, मतलब दूसरे अपरेटस में ले जाके कंडेंस कराते हैं। कैसे अपरेटस में? स्पेशल अपरेटस यहाँ यूज होता है, दैट इज कॉल्ड एलुडेल। नाम है यहाँ पे एलुडेल। किसको कहते हैं? ये पियर शेप्ड वेसल्स होता है, बर्तन होता है, जो कहता है दोनों तरफ से खुला रहता है, दोनों तरफ से ओपन रहता है। इसको मैं थोड़ा सा और ऊपर कर दूं, फिर से फिर से सुनिएगा, फिर से सुनिएगा क्या क्या हमने डाला था, MnO2 और कंसंट्रेटेड H2SO4 उस मिक्सचर में डाला और आयरन वेसल में उसको गर्म करना शुरू किए। तो गर्म करेंगे तो आयोडीन क्या हुआ, वेपोराइज हुआ, और उसको कलेक्ट करते हैं एक ऐसे एपरेटस में, एक ऐसे एपरेटस में जो दोनों तरफ से खुला हुआ है और उसका नाम है क्या, एलुडेल। क्या नाम है, एलुडेल। और वहाँ पे वो क्या करता है, कंडेंसेशन करके वो सॉलिडिफाई हो जाता है। अभी तक तो वेपर था, लेकिन जिस जब दूसरे बर्तन में ले गए उस वहाँ पर ठंडा टेम्परेचर कम कर देंगे तो ठंडा होकर के क्या होगा, सॉलिडिफाई हो जाएगा। और वो जो सॉलिडिफाई होता है जिस अपरेटस में होता है दैट इज कॉल्ड एलुडेल, उसे क्या कहते हैं हम, एलुडेल। तो इस तरह से मेरा आयोडीन मिला। चलो एक बार एक बार एक बार पूरा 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 याद कीजिए, पूरा याद कीजिए हमने क्या कहा तेजी में। आयोडीन मेनली कहाँ से एक्सट्रैक्ट करते हैं, सीवीड्स लाइक लेमिनेरिया। क्यों? क्योंकि इसमें आयोडीन का कंटेंट ज़्यादा है। कहाँ से हमने किया, लेमिनेरिया से। पहला चीज़ क्लियर हुआ। अब कहता है इसको हम सुखाते हैं, सुखाते हैं और गहरे गड्ढे में रख के उसे जलाते हैं ताकि आयोडीन डिस्ट्रॉयड ना हो। अब जो उसका राख मिला, कहता है जो राख मिला दैट इज कॉल्ड केल्प, उसे क्या कहते हैं, केल्प, जिसमें 0.4 से लेकर 1.3% तक आयोडीन होता है। 0.4 से लेकर 1.3% तक आयोडीन होता है, ठीक है। अब कहता है केल्प को जब हम पानी में डालेंगे तो मेरा जो सॉल्यूशन मिलेगा उसमें सॉल्यूबल किया है और NaI है, पोटासियम आयोडाइड और सोडियम आयोडाइड है। लेकिन इसके अलावा भी बेसिक सल्फाइड होगा, उसका फिल्ट्रेशन कैसे करते हैं, तो कंसंट्रेटेड H2SO4 डालो, वो क्रिस्टल बन जाएगा, उसको छान के हटा दो, वो आपका सल्फाइड हट गया। अब जब सल्फाइड हट गया तो अब हमको आयोडीन को अलग करना है, तो क्या करते हैं, सुना है हम, वो के आई एन ए आई के फॉर्म में था, तो क्या किया हमने, MnO2 और कंसंट्रेटेड H2SO4 डाला, MnO2 और कंसंट्रेटेड H2SO4 डाला और उसे डाल करके उसे गर्म करते हैं। और गर्म कर जैसे ही करेंगे आयोडीन वहाँ से वेपोराइज होता है, उसे दूसरे अपरेटस में कलेक्ट करते हैं और कंडेंस कराते हैं। उस अपरेटस का नाम क्या है, एलुडेल। और ये मेरा सॉलिड के फॉर्म में वहाँ मिलता है आफ्टर कंडेंसेशन। क्लियर हो जाना चाहिए। चलिए यहाँ पे इसका वो रिएक्शन देख लो, रिएक्शन जरूर लिखना, क्योंकि यहाँ देखिए ये वाला रिएक्शन जरूर लिखिएगा। देखिएगा ये है आपका वो रिएक्शन, जो रिएक्शन होता है। हमने क्या कहा था, क्या क्या डाला था, एम एन ओ टू और एच टू एस ओ फोर, किसमें, के आई में। गौर से देखो यहाँ पे माइनस वन स्टेट होगा, माइनस वन है, यहाँ पे ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है एच टू एस ओ फोर। तो एच टू एस ओ फोर जब ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा तो गौर से देखो इसको माइनस आई से कहाँ ले गया, जीरो में। कहाँ ले गया, जीरो में। वो आयोडाइड, आयोडीन रिलीज हो गया। तो यहाँ पे चार्ज बढ़ा, चार्ज का बढ़ना क्या कहलाता है, ऑक्सीडेशन। करवाया कौन, एच टू एस ओ फोर। तो यहाँ पे एच टू एस ओ फोर यही किया कि आयोडाइड साल्ट से मेरा आयोडीन को वहाँ से निकाल दिया, जो कि वेपर के फॉर्म में मिला था, उसे अगले अपरेटस में ले जाके कंडेंस करा के हम सॉलिड आयोडीन निकाल लिए थे। शायद याद हो गया होगा। देखो एक बात कह दे रहा हूँ, इसका नोट्स सबको मैं बता दे रहा हूँ, इसका नोट्स क्या करना, इसका नोट्स जो हम आपको जिससे पढ़ा रहे हैं, जो हम लिख करके आपको पढ़ा रहे हैं, इसका नोट्स अवेलेबल है आपका टेलीग्राम चैनल है हमारा, टेलीग्राम चैनल है हमारा chemistry by doctor A K Singh, पूरा टाइप कीजिएगा chemistry by doctor A K Singh, ठीक है। इस टेलीग्राम चैनल पे हमने आज ही पोस्ट कर दिया है सारा का सारा, इस जो लॉन्ग क्वेश्चन है इसका आंसर वहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, ले लीजिए, प्रिंट आउट करा लीजिए। और जैसे मैं बता रहा हूँ एक बार वीडियो देखते हुए पढ़ जाइए, दो बार अगर पढ़ जाइएगा तो याद हो जाएगा, एकदम बहुत जल्दी याद हो जाएगा, उतना ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। चलिए तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। चलिए नेक्स्ट है आपका एक्सट्रैक्शन ऑफ आयरन। आपसे पूछा है कि दो ओर का नाम बताइए, आयरन ओर का नाम बताइए, दो इंपॉर्टेंट और ओर का नाम, और आयरन का हम कहता है उस ओर से कैसे एक्सट्रैक्शन करता है उसका प्रोसेस बताइए, उस पर शॉर्ट नोट्स लिखने बोला था। चलिए पहले क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन कहता है gives two important ore of iron, मैं नीचे कर दूं थोड़ा सा, दो ओर मांगा है, give two important ores of iron और write in short the process of extraction from its ore. हमको आयरन निकालने की विधि, उसकी एक्सट्रैक्शन की विधि बताया है, आपको बताया कि बताइए इसको। तो सबसे पहले दो आयरन, दो आयरन का ओर मांगेगा तो हमेशा यही दोनों लिखना बड़ा अच्छा है, दिमाग में बैठ जाता है। क्या है, हेमेटाइट एंड मैग्नेटाइट। याद कैसे रहेगा, ऐसे सोचो मैग्नेट है तो मैग्नेट क्या होगा, उसमें मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होगा, यानी आयरन कंटेंट ज़्यादा होगा, तो यानी आयरन ज़्यादा है तो मैग्नेट है, तो याद रखो मैग्नेट में आयरन ज़्यादा है तो F E three O four, hematite में आयरन थोड़ा कम है तो एफ ई टू ओ थ्री। ऐसे भी आयरन कंटेंट इसमें कम होता है, इसमें ज़्यादा होता है। फिर से बोलो मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट आयरन ज़्यादा है तो F E three O four, hematite iron कम हो गया तो एफ ई टू ओ थ्री। शायद याद हो गया होगा, ये दो इंपॉर्टेंट और आसानी से आपको याद हो जाए। अब कहता है इसका एक्सट्रैक्शन कैसे करते हैं, तो प्रोसेस ऑफ एक्सट्रैक्शन, यहाँ देखो हमने कहा आयरन ज़्यादा होता है मैग्नेटाइट में, लेकिन एक्सट्रैक्ट करते हैं हेमेटाइट से। एक्सट्रैक्ट कहाँ से करते हैं, हेमेटाइट से। कहोगे क्यों, जब आयरन कंटेंट मैग्नेटाइट में ज़्यादा है तो मैग्नेटाइट से एक्सट्रैक्ट करने से नहीं। देखो एक मिनट, ये जो प्रोसेस ऑफ एक्सट्रैक्शन है हमेशा वहाँ से करते हैं जो इकोनॉमिकली बेटर हो, ये समझिएगा। यानी कि हम वहाँ पे पैसा लगाएंगे जहाँ 100 लगाएं तो कम से कम 110 हमको कमाई हो। ऐसा नहीं कि हम 100 लगाए और कमाई हमको 90 रुपया हुआ तो वो बिजनेस चलने वाला नहीं है। तो हम क्या कहाँ से एक्सट्रैक्शन करते हैं? हेमेटाइट से। इसलिए करते हैं कि ईजिली एक्सट्रैक्ट हो जाता है, कम खर्चा में ज़्यादा हमें आयरन मिलता है। तो फिर से बोलिएगा कहाँ से एक्सट्रैक्ट करते हैं? हेमेटाइट से। तो मेनली एक्सट्रैक्शन होता है iron mainly extracted from hematite F E two O three O, ठीक है। अब कहोगे इसका साफ सुथरा कंसंट्रेशन करने का मतलब उसके अमाउंट बढ़ाना है, गंदगी वहां से हटाना है। सबसे पहले पानी से धो लो। उसका दो यहाँ पे मेथड जरूर लिखिएगा, चूंकि ये पानी से भारी होगा तो क्या होगा? ग्रेविटी सेपरेशन। क्या होगा जी? ग्रेविटी सेपरेशन। जितना गंदगी होगा ऊपर चला जाएगा और ये नीचे बैठ जाएगा, पहला। और दूसरा होगा ये मैग्नेट से चूंकि अट्रैक्ट होगा तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रोसेस से इसे गुजारते हैं। यानी दो मेथड कंसंट्रेशन में दो मेथड याद है, बोलो कौन कौन? ग्रेविटी सेपरेशन मेथड और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्रोसेस। चूंकि ये मैग्नेट से अट्रैक्ट होकर के और अलग हो जाएगा, गंदगी अलग हो जाएगा। ये दोनों क्लियर हुआ। कंसंट्रेशन बोलो, पानी से साफ करोगे तो ठीक है, हाइड्रोलाइट हाइड्रो वो तो लिख ही सकते हो कि हम इसको पानी से साफ करेंगे, वॉशिंग प्रोसेस से ले जाओगे। उसके बाद क्या करते हैं, ग्रेविटी सेपरेशन और दूसरा है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सेपरेशन। क्लियर है। अब आओ उसके बाद क्या करते हैं, ये कंसंट्रेटेड ओर को अब कहता है रिडक्शन कराना है। चूंकि यहाँ पे रोस्टिंग कैल्सिनेशन की जरूरत नहीं पड़ती क्योंकि ऑलरेडी क्या है ऑक्साइड के फॉर्म में, तो कहता है reduction of concentrated ore takes place in blast furnace. ये नहीं भूलिएगा, ब्लास्ट फर्नेस उस अपरेटस का नाम है जिसमें इसका रिडक्शन होता है। यही रिडक्शन जो है, ये रिडक्शन है किसके थ्रू होता है? कार्बन के थ्रू। किसके होता है जी? कार्बन या कार्बन मोनोक्साइड के थ्रू होता है। और इसी रिडक्शन प्रोसेस को कहते हैं स्मेल्टिंग। आगे होगा लिखा हुआ, नहीं लिखा हुआ तो यहाँ पे फिर मैं लिख दे रहा हूँ। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? स्मेल्टिंग। फिर से बोलिएगा क्या बोला आने में, कंसंट्रेशन के बाद इसका क्या करते हैं? रिडक्शन। वो जो बर्तन होगा या फिर मान लो जो चिमनी होगा, उस चिमनी का नाम क्या बोला मैंने? ब्लास्ट फर्नेस। क्या नाम बोला? Blast furnace. और वहाँ जो रिडक्शन होगा किसके थ्रू? कार्बन या कार्बन मोनोक्साइड के through. This is known as smelting, this is known as smelting. इस टर्म को याद रखिएगा, स्मेल्टिंग। चलिए अब इसको पहले समझिएगा, एक दो बार समझिए, उसके बाद बड़े अच्छे से हम इसको समझाएंगे दो तीन बार। यहाँ देखो, मैं पूरे इस पे ले लूँ, यहाँ देखो इस फिगर को देखो, दिस इज ब्लास्ट फर्नेस। तो ये जो ये जो ये जो ये जो इस जो ये चिमनी है उसका ये वाल है, ठीक है, इस तरह से बना रहता है, ब्रिक्स, ब्रिक्स समझते हैं ईंटा, उस तरह से बना रहता है, उसको पूरा सॉलिडिफाई कर दिया जाता है क्योंकि कोई भी मेटल इतना टेम्परेचर सह नहीं पाएगा, वो गल जाएगा। क्योंकि गौर से देखो टेम्परेचर 2200 डिग्री मतलब केल्विन तक जाता है और ऊपर कितना है 700, मतलब धीरे धीरे टेम्परेचर घट रहा है। तो करते क्या है, ये ऊपर वाला एरिया से ऊपर वाले एरिया से ओर को डालते हैं, ओर अकेले नहीं जाता है, ओर के साथ साथ और कौन होगा F E two O three, उसके साथ साथ कार्बन यानी कोक, कार्बन और लाइमस्टोन, इस तीनों को मिला के डालते हैं, दैट इज कॉल्ड चार्ज। फिर से बोलो, फिर से बोलो, क्या बोले? जो चिमनी है, चिमनी के ऊपर से जो हम डालते हैं, ऊपर से डालते हैं, वो क्या कहलाता है? चार्ज। चार्ज में क्या क्या रहता है? तीन चीज़ बोलो, ओर है, कार्बन है और लाइमस्टोन है। फिर से बोलो, ओर है, ओर कौन? F E two O three, जो कि बिल्कुल साफ सुथरा किया हुआ है, F E two O three, carbon है रिड्यूसिंग एजेंट, और लाइमस्टोन है। लाइमस्टोन का क्या काम है अभी जस्ट बताएंगे। अब जब यहाँ से डालें, ठीक है, यहाँ पे देखो दो लेयर, मतलब यहाँ नीचे में दो टैप लगा हुआ है, गौर से देखो, एक इधर से निकालने के लिए, एक इधर से निकालने के लिए, ठीक है। यहाँ पे हॉट एयर देते हैं, मतलब गर्म हवा डालते हैं। जैसे ही गर्म हवा डालोगे, तो पहले सुनते जाना, पर सारा प्रोसेस हम बता देते हैं। जैसे ही गर्म हवा डालोगे, ऊपर से क्या आ रहा है? कार्बन। यहाँ पे कप एंड कोन अरेंजमेंट होता है, मतलब ये स्विंग करते रहता है इस तरह से, मतलब गैस ज़्यादा होगा तो हल्का सा तिरछा होगा, यहाँ से गैस निकल जाएगा, और जैसे ही ये चार्ज ज़्यादा, मतलब यहाँ पे जैसे जलेगा तो हल्का सा तिरछा होगा, फिर इधर से तो हल्का सा ये गिरेगा, कौन? चार्ज। इस तरह से गिरता है कि वो कार्बन यहाँ पे इस एयर से जलेगा तो क्या बनेगा? सी ओ टू। क्या बनेगा? सी ओ टू। अब वो सी ओ टू जब ऊपर जाएगा, फिर वहाँ कार्बन से मिलेगा, तो सी ओ टू जब फिर कार्बन से मिलेगा तो क्या बनेगा? सी ओ। क्या बनेगा? सी ओ, यानी कार्बन मोनोक्साइड। तो वही कार्बन और कार्बन मोनोक्साइड काम करता है एज ए रिड्यूसिंग एजेंट, जो इस आयरन को, ओर को रिड्यूस करके आयरन बदल देता है, और यहाँ पे वो मेल्ट कर जाता है, आयरन नीचे बैठ जाता है, और उसमें जो गंदगी होता है, जो गंदगी होता है वो ऊपर में स्लैग के फॉर्म रहता है, क्योंकि इसकी डेंसिटी कम होती है, आयरन की डेंसिटी ज़्यादा होती है। तो ये रफ आइडिया था। अब चलिए एक एक करके सारा हम लोग प्रोसेस को याद करेंगे। फिर से बोलिए, हमने क्या कहा था? पहला साफ सुथरा किए यानी कंसंट्रेशन किए, उसके बाद कंसंट्रेटेड ओर का क्या करना था? रिडक्शन। बोलो किसमें किए? इसका नाम क्या है? ब्लास्ट फर्नेस। क्या नाम है? Blast furnace. इसमें नीचे से हॉट एयर देते हैं और ऊपर से क्या डालते हैं? ओर। ओर अकेले नहीं जाता है, तीन चीज रहता है, बोलो क्या क्या? ओर, कार्बन और लाइमस्टोन। क्लियर है? अब देखो एक एक करके बताते हैं, स्टेप बताएंगे और फिर से फिगर पे आएंगे। देखो क्या हुआ, कहता है reaction takes place in blast furnace. क्या क्या होता है? एट द बेस, सबसे तल्ली में, मतलब ये ये इसके ऊपर जहां पे तुम एयर डाल रहे हो, कोक बर्न, कोक मतलब वो कार्बन बर्न करता है, produces C O two gas and large amount of heat. जैसे जैसे सी ओ टू बनेगा, ये एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है, हीट जनरेट करता है, टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है, बढ़ता चला जाता है। फिर से बोलो, कार्बन जला, क्या बना? सी ओ टू। सी ओ टू बनेगा, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है तो हीट जनरेट करता है, टेम्परेचर इन्हांस होता है, और टेम्परेचर कितना पहुंच गया? ट्वेंटी टू हंड्रेड, मतलब बाईस सौ केल्विन तक टेम्परेचर दिखा गया, उससे आगे भी बढ़ जाता है टेम्परेचर। पहला चीज क्लियर है, कहाँ पे हुआ? बेस में। अब ये सी ओ टू कहाँ जाएगा? ऊपर। सी ओ टू कहाँ जाएगा? ऊपर। अब जैसे ही ऊपर जाता है, ऊपर से क्या आ रहा था? कार्बन। क्या आ रहा था जी? कार्बन। तो क्या कहता है, CO2 reacts with carbon and produces CO gas. CO2 carbon से रिएक्ट किया और क्या बनाया, CO गैस। तो मेरे पास यहाँ पे दो रिड्यूसिंग एजेंट अवेलेबल हो गया, एक कार्बन और एक कार्बन मोनोक्साइड, कार्बन और कार्बन मोनोक्साइड। अब सुनना, यही और से रिएक्ट करेगा, कहता है both coke and CO, coke मतलब carbon and CO act as reducing agent which reduces iron oxide into iron. ये आयरन ऑक्साइड कौन था, Fe2O3, उसको रिड्यूस करके आयरन में बना देगा। फिर से देखो कैसे हुआ, CO यहाँ से ऑक्सीजन को निकाल लेगा तो थ्री सी ओ टू बना, केवल थ्री कार्बन है, यहाँ से ऑक्सीजन को निकालेगा तो CO के फॉर्म में निकल गया। और कब कार्बन और कब CO, यही याद रखिएगा, जब टेम्परेचर दस सौ तिहत्तर केल्विन से कम होगा तो रिड्यूसिंग एजेंट कार्बन मोनोक्साइड होगा, और जब टेम्परेचर दस सौ तिहत्तर केल्विन से 1073 केल्विन से अगर ज़्यादा होगा तो कार्बन मेरा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। चलो फिर से इसको याद करो, रिड्यूसिंग एजेंट दोनों कौन है, CO और C। तो कार्बन कब है, जब दस सौ तिहत्तर से ज़्यादा है, जब दस सौ तिहत्तर से ज़्यादा है और CO आ गया, CO आ गया तो दस सौ तिहत्तर से कम होगा। टेम्परेचर एकदम याद रखो, टेम्परेचर याद रखो, ये सब चीज़ लिख दोगे ना तो पूरा का पूरा मार्क्स देगा। दोनों रिड्यूसिंग एजेंट है, आयरन ऑक्साइड को दोनों रिड्यूस करके क्या बना दिया, आयरन। लेकिन कब, जब टेम्परेचर दस सौ तिहत्तर से कम है। कैसे याद रहेगा, कम है तो CO, कम है तो CO और ज़्यादा है तो केवल केवल C है। केवल कार्बन होगा तो क्या होगा, केवल कार्बन होगा तो टेम्परेचर दस सौ तिहत्तर से ज़्यादा, और जब कार्बन के साथ मोनोक्साइड है, मतलब कार्बन मोनोक्साइड है तो दस सौ तिहत्तर से क्या है, कम होना चाहिए टेम्परेचर। क्लियर है। अब ये आयरन उतने टेम्परेचर पे जैसे ही बना होगा वो क्या हो जाएगा, मेल्ट कर जाएगा। मेल्ट करेगा तो नीचे बैठेगा, मेल्ट करेगा तो कहाँ बैठेगा, नीचे। इस दौरान आयरन के साथ साथ और भी गंदगी होगा। गंदगी कौन हो सकता है, सबसे बड़ा चीज होता है सिलिका, यानी बालू, मिट्टी नहीं कहो उसे, सिलिका मतलब बालू, ऐसे समझो एस आई ओ टू, वो क्या होगा, बालू यानी मिट्टी का ही फॉर्म कह लो, वो होगा। अब हम उसे भी हटाना है तो अब आता है लाइमस्टोन। लाइमस्टोन रोल प्ले करता है। कैसे प्ले करता है, गौर से देखिएगा। कहता है कि लाइमस्टोन को उतने टेम्परेचर पे ले जाओगे तो लाइमस्टोन डिकम्पोज करके क्या बनाएगा, सी ए ओ। क्या बनाया, C A O, which remove silicates impurities और एज ए स्लेग। इंप्योरिटीज किसका, और का इंप्योरिटीज को सिलिकेट जो वहां पे इंप्योरिटीज था उसको हटा दिया, किसके फॉर्म में, स्लैग के फॉर्म में। कैसे, देखो यहाँ पे लाइमस्टोन था, सी ए सी ओ थ्री से आप हीट किए, लाइम बन गया, क्या बना, सी ए ओ और सी ओ टू गैस निकल गया। ठीक है, अब यहाँ याद रखना, ये था मेरा सिलिका, मैं रेड पेन ले लूँ, ये था मेरा सिलिका। तो ये जो मेरा सिलिका है एस आई ओ टू, इसको हम गैंग कहते हैं। गैंग मतलब गंदगी, गैंग मतलब गंदगी, SiO2 मेरा गंदगी है, ठीक है। उसको हटाने के लिए जो हम डालते हैं दैट इज कॉल्ड फ्लक्स, यानी फ्लक्स एक केमिकल सब्सटेंस है जो कि एडिशन किया जाता है। फ्लक्स का सोर्स कौन हुआ? लाइमस्टोन। कौन हुआ? लाइमस्टोन से हमको CaO मिला, जो काम कैसा किया? फ्लक्स किया। और जब ये SiO2 यानी गैंग फ्लक्स से मिलता है तो बनता है मेरा स्लैग। क्या बनता है? स्लैग। चलो ट्रिक एक बता देता हूँ, ट्रिक याद रखना, ये नहीं याद रहता है। GFS मतलब ऐसे बोलना तो नहीं चाहिए बट बता दे रहा हूँ, जैसे गर्ल फ्रेंड्स ऐसे याद रखो, GF होता है ना जी, गर्लफ्रेंड, उसको S लगा दो तो GFS मतलब गैंग है, फ्लक्स से रिएक्ट किया तो क्या बना? स्लैग बना। तो एकदम कंटिन्यूटी में GFS, गैंग था, फ्लक्स से रिएक्ट किया, क्या बना? स्लैग। तो एकदम कंटिन्यूटी में बोलो फिर से, गैंग यानी जो गंदगी था, जो बालू आपका गंदगी था, वो जो केमिकली, जो हम केमिकल सब्सटेंस डाले उसको क्या नाम दिए? फ्लक्स। और फ्लक्स से रिएक्ट किया तो क्या बना? स्लैग। याद रहेगा GFS, GFS, आप लोग ज़्यादा समझदार हो। GFS गैंग, फ्लक्स से रिएक्ट किया, क्या बना? स्लैग। और इस ये जो स्लैग है मेरा, ये जो स्लैग है मेरा, इसकी डेंसिटी, इसकी डेंसिटी आयरन से कम होती है। तो आयरन से कम होगा तो ऑफकोर्स कहाँ रहेगा? आयरन नीचे रहेगा और ये स्लैग ऊपर रहेगा। चलिए वापस चलते हैं उस फिगर पे, वापस चलते हैं उस फिगर पे। गौर से देखो इस फिगर को, यहाँ देखना, यहाँ देखना, गौर से देखो, ये मोल्टेन पिग आयरन, जो आयरन मेरा सबसे पहले बनता है वो आयरन सबसे खराब आयरन रहता है, यानी कि वहाँ पे चूंकि इम्प्योरिटीज़ रहती है इसको पिग आयरन कहते हैं, वो नीचे है, ये वाला पोर्शन आयरन है, ये वाला पोर्शन नीचे वाला पोर्शन आयरन है। तो आयरन नीचे इसलिए क्योंकि इसकी डेंसिटी ज़्यादा है, और ये जो स्लैग है, ये जो स्लैग है ये ऊपर से निकल रहा है। तो ये जो स्लैग है क्यों ऊपर है? क्योंकि ये लाइटर, मतलब इसकी डेंसिटी कम होती है और आयरन की डेंसिटी ज़्यादा होती है। शायद ये फिगर भी समझ में आ गया होगा। एक बार काइंडली इस फिगर को बना के प्रैक्टिस कर लीजिएगा। कुछ नहीं है इसमें, चार जोन होता है, उतना का ज़रूरत नहीं है आप लोग को उस कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। आपको ट्वेल्थ बोर्ड के लिए इतना आप लिख दोगे तो आपको टोटल मार्क्स मिल जाएगा। ऐसा नहीं कि बारह नंबर का तो क्वेश्चन है नहीं, पाँच मार्क्स का ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए फिर से मैंने क्या कहा, बोलो जी, पूरा याद करो। ऊपर से कार्बन आया, नीचे से हॉट एयर में क्या बना? CO2। CO2 ऊपर चढ़ा, ऊपर से कार्बन से रिएक्ट किया, क्या बना यहाँ पे? CO, कार्बन मोनोक्साइड। तो मेरे पास दो रिड्यूसिंग एजेंट, कार्बन और कार्बन मोनोक्साइड। अब ये रिड्यूसिंग एजेंट क्या करेगा? आयरन ऑक्साइड से रिड्यूस रिएक्ट करके क्या बना लेगा? आयरन। क्या बना देगा? आयरन। फिर से देख लो, हमने क्या कहा था कि ये जो दोनों मेरा कार्बन मोनोक्साइड और कार्बन जो था, ये दोनों रिड्यूस करेगा इस आयरन ऑक्साइड को और क्या बना दिया? आयरन। याद क्या करना था? कार्बन मोनोक्साइड। यहाँ ऐसे याद रखो, जीरो आने से कोई चीज़ घट जाता है, वैसे मत सोचना वन पे जीरो रखेंगे तो बढ़ जाएगा। मतलब ऐसे समझो कि यहाँ पे सी ओ है तो टेम्परेचर क्या होना चाहिए, दस सौ तिहत्तर से कम, और कार्बन है तो दस सौ तिहत्तर से ज़्यादा। लिमिट लिमिट लिमिट। लाइमस्टोन क्या काम किया था, ये क्या दिया था, फ्लक्स। क्या दिया था जी, फ्लक्स। फ्लक्स क्या किया, सील का जो मेरा गैंग था उसके साथ कंबाइन करके वो क्या बना दिया, स्लैग। और अब कहता है कि जो मोल्टेन पिग आयरन, मोल्टेन जो आयरन होगा उसको पिग आयरन कहते हैं, collected at bottom of the blast furnace, जिसमें कंटेंट कितना रहता है, चार percent, sorry this this is चार परसेंट कार्बन होगा, दिस इज चार परसेंट कार्बन, यानी इम्प्योरिटीज इतना ज़्यादा होता है आयरन, मतलब इसमें इम्प्योरिटीज़ कौन है, कार्बन की इम्प्योरिटीज़ है, किसमें, इस पिग आयरन में कितना तक पाया जाता है, अप टू फोर परसेंट तक पाया जाता है, इसीलिए इसको खराब कहते हैं। सबसे खराब फॉर्म ऑफ आयरन है कौन, पिग आयरन। इसको फिर, फिर बाद में इम्प्रूव करते हैं, जिसको आप बहुत तरह से जानते हैं, जो हम लोग डेली यूज़ करते हैं, दैट इज स्टेनलेस स्टील। उतना आपसे नहीं पूछा था, बस एक्सट्रैक्शन पूछा था, शायद एक्सट्रैक्शन याद हो गया होगा। इतना रिएक्शन के साथ लिख दोगे तो हमेशा हमेशा के लिए वो आपको, मतलब पाँच मार्क्स का है, पाँच मार्क्स आपको दे देगा और आसानी से आपको याद भी हो जाएगा। चलो एक बार फिर से बोलो, ऊपर से क्या आया था, कार्बन, नीचे से हॉट एयर था, क्या बना, सी ओ टू, सी ओ टू ऊपर गया, कार्बन से रिएक्ट किया, क्या बना, सी ओ, सी ओ क्या किया, आयरन ऑक्साइड को रिएक्ट, मतलब आयरन ऑक्साइड को रिड्यूस करके कहाँ पहुंचा दिया, आयरन में। जब आयरन में आ गया तो आयरन अब क्या होगा, आयरन ऊपर से नीचे आएगा, गल के निकल जाएगा। यहाँ पे आयरन में जो गंदगी था, ओर के साथ जो गंदगी था, उस गंदगी को कौन हटाया, लाइमस्टोन। लाइमस्टोन में से क्या मिला था, सी ए ओ। सी ए ओ क्या हुआ था, सिलिका से रिएक्ट करके गैंग से कौन रिएक्ट किया, फ्लक्स, जी एफ एस क्या बना, स्लैग। स्लैग क्या बना, कैल्शियम सिलिकेट, जिसका डेंसिटी कम है तो वो आयरन से ऊपर रहता है, वो अलग, आयरन अलग। क्लियर है, याद हो गया होगा। चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आसान है, हम चारों का चारों एक साथ बता देते हैं। कहता है what happens when dry calcium formate is strongly heated. जब हम कैल्शियम फॉर्मेट को हम स्ट्रांगली हीट करते हैं तो आखिर क्या होता है। यहाँ देखना, ये इस रिएक्शन को हमने बड़े अच्छे से लिख दिया है। बोलो जी, फॉर्मिक एसिड समझते हो? फॉर्मिक एसिड किसे कहते हैं? यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ एच सी, ऐसे लिख दे रहा हूँ H C double bond O H, this is formic acid. लेकिन कैल्शियम की वैलेंसी कितनी होती है, दो। तो कैल्शियम जब इससे रिएक्ट करेगा तो इस हाइड्रोजन को हटाएगा और ऐसा ऐसा किससे रिएक्ट करेगा, दो से रिएक्ट कर जाएगा, रिएक्ट करेगा ना। तो उसी को मैंने यहाँ पे दिखाया, this is calcium formate. Calcium की वैलेंसी कितनी है, दो, एक फॉर्मेट इधर से, एक फॉर्मेट आयन इधर से। क्लियर है? तो ये बना मेरा कैल्शियम फॉर्मेट। हीट किए, ढंग से देखना, ढंग से देखना, ये नोट्स में नहीं है, मैं आपको अलग से बता रहा हूँ, मैं आपको अलग से बता रहा हूँ। देखो क्या हुआ, यहाँ से देखो, जैसे ही हीट करेंगे सी ए सी ओ थ्री, ये ये वाला portion C गौर से देखो, सी है मतलब ये यहाँ से कैल्शियम सी ए और ये सी ओ थ्री, फिर से देखो C A calcium C O three यानी कैल्शियम कार्बोनेट अलग हो गया, बचा क्या, एक एच, ये एक एच और ये सी ओ एच, ये मेरा सी ओ एच, क्या बना मेरा फॉर्मल्डिहाइड, क्या बना फॉर्मल्डिहाइड। फिर से बोलो क्या बोले हम आपको, कैल्शियम फॉर्मेट को जब हम हीट करते हैं, जब कैल्शियम फॉर्मेट को जब हीट करते हैं तो क्या हुआ, यहाँ से निकल गया सी ए सी ओ थ्री और क्या मेरा बन गया फॉर्मल्डिहाइड, क्या बन गया फॉर्मल्डिहाइड। शायद समझ में आ गया होगा, बड़ा आसान है, एक बार लिखोगे तो याद हो जाएगा। जैसे मैंने इस तरह से हटाया उस तरह से लिख के याद कीजिएगा, याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, सॉरी, कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है chloroform reacts with air in presence of sunlight, what happens. मतलब क्या होगा जब क्लोरोफॉर्म को हम किससे रिएक्ट कराएंगे, एयर से, इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट। यहाँ देखना क्लोरोफॉर्म को, ये है मेरा chloroform C H C L three, C H C L three chloroform का फॉर्मूला है। जब इसको एयर के साथ रिएक्ट करता है इन प्रेजेंस ऑफ सनलाइट तो होता क्या है, फॉस्जीन गैस बनता है और ये एक टॉक्सिक यानी पॉइजनस गैस है, पॉइजनस गैस है और उसके साथ साथ एच सी एल मेरा बाहर चला जाएगा। उतना नहीं, आपको यस यही लिखना है, इतना भी लिख दोगे तो आपका काम बन सकता है। क्लोरोफॉर्म है, ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा किसके प्रेजेंस में, सनलाइट के प्रेजेंस में, तो क्या बनता है मेरा फॉस्जीन, जो कि एक टॉक्सिक गैस है। यही कारण है कि क्लोरोफॉर्म का जो सप्लाई होता है वो डार्क बोतल में होता है। पहला चीज़ किसमें, डार्क बोतल में, ताकि सनलाइट वहाँ पे ना पहुँच सके, किस तरह का लाइट अंदर ना आ सके। दूसरा चीज़, क्लोरोफॉर्म का जब सप्लाई होता है तो उसके ऊपर में इथेनॉल डाल दिया जाता है ताकि वो एक लेयर बना दे, ताकि ऑक्सीजन के साथ कॉन्टैक्ट में नहीं आए। चलो फिर से बोलो क्या बोले, क्लोरोफॉर्म की जो सप्लाई होती है तो सनलाइट को रोकने के लिए डार्क बोतल रहता है। दूसरा चीज़, एयर के कांटेक्ट में नहीं आए तो ऊपर से इथेनॉल डाल देते हैं ताकि इथेनॉल एक लेयर बना दे, ताकि वो एयर के कांटेक्ट में नहीं आए, ऑक्सीजन से रिएक्ट ना करे। तो फिर से बोलो क्या हुआ जी, क्लोरोफॉर्म को जब हम ऑक्सीजन से रिएक्ट कराते हैं क्या बनता है, सी ओ सी एल टू। क्या बना, सी ओ सी एल टू। ये क्या है मेरा फॉस्जीन गैस, एक टॉक्सिक गैस है, पॉइजनस गैस है, जो कि क्लोरोफॉर्म का मतलब खराब फॉर्म है, वो पॉइजन बन गया। देखो क्या होता है, this is the formula of C H C L three. Oxygen से रिएक्ट कराओगे तो यहाँ से गौर से देखो, क्योंकि एक ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी होती है, दो, तो अगर उसको इस कार्बन पे आना है तो यहाँ से दो हटाया, क्या हटा दिया, एच सी एल, क्या हटा दिया, एच सी एल यहाँ से हटा दिया। गौर से देखो तो इस कार्बन पे दो वैलेंसी खाली हुआ और दोनों वैलेंसी पे आके बैठ गया एक ऑक्सीजन। क्लियर है मेरा क्या बन गया, यहाँ पे देखो सी ओ सी एल टू, क्या बन गया जी, C O C L two. Clear है। तो हम ऐसे ऐसे ही सोचो, ऑक्सीजन आया, ऑक्सीजन की वैलेंसी कितनी होती है, दो, अगर उसको यहाँ पे आना है तो दो यहाँ से वैलेंसी खाली करेगा, क्या हटाया, एच सी एल, और आके जुड़ गया, क्या बन गया मेरा C O C L two. C O C L two का नाम फॉस्जीन गैस, क्या कहा है, फॉस्जीन गैस। चलो एक टॉक्सिक गैस है, पॉइजनस गैस है, इसीलिए कोशिश करते हैं इसको डार्क बोतल में सप्लाई करें और एयर का कॉन्टैक्ट ना बने। नेक्स्ट आइए, लास्ट क्वेश्चन है, discuss the primary structure of protein. आपको बताना है कि primary structure of protein क्या होता है। तो सबसे पहले समझना, कि प्रोटीन है क्या। सिंपल सा चीज़ है, प्रोटीन का जो मोनोमर होता है वो क्या होता है, अमाइनो एसिड्स। बीस तरह का ट्वेंटी टाइप्स अमाइनो एसिड्स है। कहता है primary structure of protein is the sequence in which amino acids are linked in one or more polypeptide chain. यहाँ देखना, जैसे ये क्या है, जैसे अमाइनो एसिड्स इस तरह से जुड़ा रहेगा, इस तरह से अमाइनो एसिड्स क्या करेगा, लगातार इस तरह से जुड़ा हुआ है, तो एक चेन हुआ, तो इसको क्या कहोगे, पॉलीपेप्टाइड। क्या कहोगे, पॉलीपेप्टाइड। या तो एक या एक से ज़्यादा रह सकता है। तो कहता है कि जब एकदम सीक्वेंस में हो अमीनो एसिड्स, किसी तरह का क्वाइलिंग वगैरह थ्री डी स्ट्रक्चर नहीं होना चाहिए, सीक्वेंस में रहे, तो सीक्वेंस में एक दूसरे से लिंक्ड रहे, तो इसी को हम क्या कहते हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर। क्या कहते हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर। अब कहता है इसमें अमाइनो एसिड्स जुड़ा कैसे रहता है, तो कहता है amino acids are joined by peptide bond, और इसी पेप्टाइड बॉन्ड को कहते हैं अमाइड बॉन्ड। इस यही चीज़ जानने के लिए क्वेश्चन आपको दिया है। अगर आप ये चीज़ बता दोगे what is peptide bond amide bond, तो वो टोटल का टोटल मार्क्स आपको दे देगा, क्योंकि सबको पता है राम कहानी कोई लिख सकता है, लेकिन ये जो केमिस्ट्री है ये वो जानना चाह रहा है, ये वो जानना चाह रहा है आपसे कि आप उसको ये चीज़ आता है कि नहीं। मेनली वो जानना चाह रहा था कि ये पेप्टाइड बॉन्ड के विषय में आपको पता है या नहीं। तो फिर से बोलो, दो अमाइनो एसिड्स आया तो दोनों जुड़ेगा, तो जुड़ने के लिए यहाँ पे कुछ बॉन्ड बनना चाहिए, कोवेलेंट बॉन्ड है जिसको क्या कहते हैं, पेप्टाइड बॉन्ड, अमाइड बॉन्ड, इसी को कहते हैं हम अमाइड बॉन्ड। ये कोवेलेंट बॉन्ड का एग्जाम्पल है। देखो कैसे होता है, इसको बड़े अच्छे से समझना। यहाँ देखो, मैं पूरे बोर्ड पे ले रहा हूँ। यहाँ देखो, ये एक अमाइनो एसिड से और ये एक अमाइनो एसिड से। देखो नाम से क्लियर है, अमाइनो एसिड यानी कि इसमें क्या होगा, अमाइनो ग्रुप भी होगा और एसिडिक ग्रुप भी होगा। मतलब एक ही मॉलिक्यूल के अंदर अमाइनो ग्रुप भी है, एसिडिक ग्रुप भी है। यहाँ भी अमाइनो ग्रुप भी है और एसिडिक ग्रुप भी है। क्लियर है? हमें पता है एसिडिक कैसा होता है जी, ये एसिडिक ग्रुप है तो ऑफकोर्स ये एसिड है, और ये अमाइनो ग्रुप क्या होता है, बेस। तो एसिड बेस में रिएक्शन होगा। हमें पता है एसिड बेस में रिएक्शन होता है तो क्या बनता है, वाटर निकलता है और साल्ट बनता है। तो बाद की बात, यहाँ पे गौर से देखो, अमोनिया डेरिवेटिव्स है यानी अमाइन और एसिड रिएक्ट करता है तो अमाइड बनता है। क्या बनता है, अमाइड। चलो कैसे बना, यहाँ देखो, इसका एक तरफ का सी ओ ओ एच ग्रुप और एक तरफ का एन एच ग्रुप। यहाँ से देखो एच टू ओ मैंने निकाल दिया, तो एच टू ओ निकाल दोगे तो क्या बचा यहाँ से, यहाँ से गौर से देखो, ये वाला सी ओ और इधर से ये वाला N H, this is called peptide bond. इसी को कहा जाता है पेप्टाइड बॉन्ड। तो यही व्हाट इज पेप्टाइड बॉन्ड, तो याद रखिएगा सी ओ एन एच, ये जो है सी ओ एन एच, एक्चुअल में यहाँ पे रेजोनेंस होता है। क्यों रेजोनेंस होता है, यहाँ का लोन पेयर और यहाँ का पाई बॉन्ड ये रेजोनेंस में रहता है, तो ये एक प्लेन में आ जाता है स्ट्रक्चर, ये एक प्लेनर स्ट्रक्चर हो जाता है। यही है मेरा पेप्टाइड बॉन्ड। और चूंकि क्या हुआ यहाँ पे, एक एसिड एक अमीन से रिएक्ट किया, so this is called amide bond या पेप्टाइड बॉन्ड। क्लियर हुआ? फिर से बोलो, दो अमाइनो एसिड्स आया, हर अमाइनो एसिड्स में अमोनिया ग्रुप भी है और कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी है, ठीक है। तो एक का कार्बोक्सिलिक और दूसरे का अमोनियम, दूसरे का अमोनिया ग्रुप जब रिएक्ट करेगा तो क्या निकला, H2O, और जो बॉन्ड बना वो कौन सा बॉन्ड बना, पेप्टाइड बॉन्ड। क्या बना, पेप्टाइड बॉन्ड। देखो कैसे, फिर से देख लो, यहाँ से, यहाँ से H2O मैंने निकाल दिया, यहाँ से कौन बना, CO और NH कंबाइन करेगा, this is called peptide bond. और चूंकि जब एसिड मेरा एमीन से रिएक्ट करता है तो याद रखिएगा जो बॉन्ड बनता है उसको कहते हैं अमाइड बॉन्ड, इसलिए peptide bond is also known as amide bond. क्या बना, अमाइड बॉन्ड। अब देखो ऐसा ऐसा ढेर सारा अमाइनो एसिड जुड़ेगा तो जनरली कहा जाता है एक मतलब एक प्रोटीन में कम से कम मिनिमम 100 अमाइनो एसिड्स रहता है, इंसुलिन को छोड़ के, इंसुलिन को छोड़ के मतलब जो एक्टिव प्रोटीन्स है उसमें कम से कम 100 या 100 से ज़्यादा रहता है, लेकिन अमाइनो एसिड्स जो इंसुलिन है उसमें मात्र 51 पाया गया है, वो अलग बात। तो गौर से देखो इधर जो, इधर जो सबसे मेरा जो इधर जो, जो प्लेन ऑफ पेपर पे देख रहे हो तो लेफ्ट हैंड साइड बाईं तरफ यहाँ पे कौन सा एंड मिला, नाइट्रोजन, इसलिए इसको कहते हैं एन टर्मिनल। क्या कहते हैं, एन टर्मिनल। और दाहिनी तरफ जो सबसे तरफ जो पूंछ बचेगा, ये सर हो गया तो ये जो पूंछ बचेगा जिसको टेल कर सकते हो, दैट इज कॉल्ड टर्मिनल। तो this is called carbon terminal. तो ये मेरा एन टर्मिनल है और ये मेरा कार्बन टर्मिनल। क्यों मिला, यहाँ पे सी ओ ओ एच ग्रुप है और यहाँ पे एन एच टू ग्रुप है, तो this is N terminal and this is C terminal. किधर से, फिर से बोलो, बाईं तरफ एन टर्मिनल, दाहिने तरफ सी टर्मिनल। क्लियर हुआ। अब इसी को हम ना स्ट्रेट चेन में देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ देखिए हमने क्या कहा था, हमने क्या कहा था कि ये जो बाईं तरफ था उसको क्या कहा था, एन टर्मिनल, दाहिनी तरफ वाले को क्या कहा था, सी टर्मिनल। क्लियर है। और ढेर सारा अमाइनो एसिड्स जुड़ा है और अमाइनो एसिड्स को जुड़ने में जो बीच में बॉन्ड है that is peptide bond, that is known as amide bond. Clear हो गया, शायद ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया। यही जो लीनियर, लीनियर मतलब एक मतलब वन डायमेंशन कर सकते हो, उसमें जो अरेंजमेंट है अमाइनो एसिड्स का, this is called primary structure of protein. यही मेरा primary structure of protein कहलाता है। तो सिंपल सा है। अब इसी को सारा चीज़ जितना चीज़ बताया उसको आप स्टेटमेंट में लिख दो। कहता है primary structure have only covalent bond, like कौन सा, peptide bond and disulphide bond. कहोगे डाइसल्फाइड बॉन्ड कहाँ आता है, तो वो सिस्टीन, सिस्टीन सिस्टीन होगा तो उसमें क्या होता है कि सल्फर सल्फर के बीच बॉन्ड बनता है, इंसुलिन में बनता है। तो यहाँ पे दो तरह का ही बॉन्ड मिल सकता है, एक तो देख लिया मैंने पेप्टाइड बॉन्ड, दूसरा आप जिक्र कर सकते हो एक और बॉन्ड बन सकता है, कौन सा, डाइसल्फाइड बॉन्ड। कहता है primary structure of protein are non functional, ये फंक्शनल नहीं होता है, ये रेयरली फंक्शनल होता है, एक ही जगह फंक्शनल होता है, उसमें मैंने एक्सेप्शन में लिख दिया एक्सेप्ट इंसुलिन।
इंसुलिन प्राइमरी स्ट्रक्चर है प्रोटीन का, लेकिन वो फंक्शनल है, बाकी और कोई प्रोटीन मेरा फंक्शनल प्राइमरी फॉर्म में नहीं होता है। अब कहता है कि ये क्या है, तो इंसुलिन के विषय में थोड़ा सा लिख दो। कहता है insulin is the functional primary structure of protein having 51 amino acids. कितना अमाइनो एसिड्स? इक्यावन अमाइनो एसिड्स होता है। कहता है primary structure is first stage of protein formation. जब भी प्रोटीन बनेगा तो पहले कौन बनेगा? प्राइमरी, तब सेकेंडरी, तब टर्सरी, अगर जरूरत पड़ा तो क्वार्टनरी भी बन सकता है। यानी सबसे पहला जो प्रोटीन फॉर्मेशन में बनता है वो कौन बनता है? Primary during the protein synthesis. कहता है higher level of protein structure, जो इसके बाद जो बनेगा सेकेंडरी, टर्सरी, क्वार्टनरी, वो डिपेंड करेगा किस पे? इसी प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन पे कि वो मेरा प्रोटीन कैसा होगा, सेकेंडरी टर्सरी कैसा होगा, किस पे डिपेंड करता है? प्राइमरी पे। इतना लिख दीजिए, पाँच में पाँच मार्क्स दे देगा। मेनली आपको वहाँ पे बताना है what is amide bond, peptide bond कैसे होता है, वो रिएक्शन दिखा दीजिए, आपको बिल्कुल क्लियर है। ये समझ में आ गया। चलिए, यही था आपका पांच क्वेश्चन जो आपको दिया गया था आपके मॉडल सेट पेपर में, मैंने उसे बड़े अच्छे से बता दिया है। और किसी को अगर नोट्स चाहिए तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूँ, उसे आप प्रिंट आउट करा लीजिएगा, मैं उसका बता देता हूँ कहाँ पे वो अवेलेबल है। तो टेलीग्राम चैनल है, कौन सा चैनल है बाबू? टेलीग्राम चैनल है, उस पर आप जाइएगा, chemistry by doctor A K Singh, ठीक है, इस ये टाइप कीजिएगा, उस टेलीग्राम से जाके जुड़ जाइए और वहाँ पे ये ऐप मैंने आज ही अपलोड किया है, इसे आप जा कर के डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करके आप प्रिंट आउट करा लीजिए। अगर नहीं मिलता है फिर भी तो जो नंबर दिया गया है, जो फ़ोन नंबर दिया गया है, इस आप वीडियो देखिएगा, नीचे में भी होगा, ऊपर में जो आपको, अ, जो थंबनेल लगा होगा उसमें भी फ़ोन नंबर दिया होगा, उस पर आप कॉल करके पूछ सकते हैं कि नोट्स मुझे कैसे मिल सकता है, बता देंगे। आप डाउनलोड कर लीजिए, उसे प्रिंट आउट कर लीजिए और काइंडली दो बार पढ़िए और मैक्सिमम बच्चों के साथ शेयर कीजिए। मैं ये कह रहा हूँ, ये चीज़ आप शेयर करो, मेरे को सब्सक्राइब करो या ना करो, it doesn't matter, but share करो, मैक्सिमम का बेनिफिट हो सके। ओके, चलिए हमारे साथ बने रहिए, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।